अमेरिका की जो इंटेलिजेंस कम्युनिटी है उसका मानना है कि भारत पाकिस्तान और भारत चीन के बीच तनाव बढ़ सकता है। तनाव इतना बढ़ने की आशंका जताई गई है कि दोनों देशों के बीच भारत के साथ संघर्ष की स्थिति पैदा हो सकती है। लेकिन कहा यह भी गया है कि अगर ऐसी नौबत आई तो PM Narendra Modi की सरकार इससे सख्ती से निपटेगी। ये बात US Intelligence Community ने अमेरिकी सरकार को बताई है। बताई कई और अहम बातें हैं जिनमें चीन से लेकर रशिया तक शामिल हैं। ये सारी अहम जानकारी आपको देंगे इस स्टोरी में, लेकिन सबसे पहले ऐसी ही स्टोरीज के लिए आप Uncut को फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टा पर फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपको पता होगा कि 2020 के मध्य से ही भारत और चीन के रिश्ते बेहद तल्ख हैं। वैसे ये तल्खी 2017 में डोकलाम के बाद से ही है। वहीं पाकिस्तान के साथ भारत की बातचीत बंद है। ऐसे में अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी का अपनी सरकार को ऐसी जानकारी देना बेहद अहम हो जाता है। हालांकि अमेरिकन इंटेलिजेंस का ये भी कहना है कि भारत पर किसी तरीके का खतरा होता है तो पहले की तुलना में नरेंद्र मोदी की सरकार मिलिट्री फोर्स के साथ रिस्पॉन्ड करने में बिल्कुल नहीं हिचकेगी, चाहे ऐसा खतरा असल में हो या इसका अंदेशा मात्र हो। दरअसल US Intelligence Community हर साल एक थ्रेट असेसमेंट यानी खतरों के अंदेशे से जुड़ी एक रिपोर्ट सरकार को सौंपती है अपने यहाँ। अभी हाल ही में जब ये रिपोर्ट सौंपी गई तब भारत के बारे में ये बातें निकलकर सामने आई। रिपोर्ट के मुताबिक भले ही भारत और चीन के बीच बॉर्डर इशू को रिजॉल्व करने को लेकर बातचीत चल रही है, लेकिन आने वाले दिनों में दोनों देशों के बीच रिश्ते बेहद तल्ख रहेंगे, ये रिपोर्ट में कहा गया है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि भारत चीन के आर्म कॉन्फ्रंटेशन का भी खतरा है, जिसका सीधा असर अमेरिका पर भी पड़ सकता है। जैसा कि आपको याद होगा कि 2020 की मई के बाद इंडिया चाइना रिलेशंस कभी भी नॉर्मल नहीं हुए। भारत का स्टैंड है कि जब तक बॉर्डर पर शांति कायम नहीं हो जाती, दोनों देशों के रिश्ते सामान्य नहीं हो सकते। वहीं पाकिस्तान के मामले में भारत का स्टैंड लगभग चीन जैसा ही रहा है। भारत का कहना है कि आतंकवाद और बातचीत साथ-साथ नहीं चल सकते। ऐसे में अमेरिका को भारत पाकिस्तान के बीच जो संकट है वो ज्यादा गंभीर लग रहा है। सबसे ज्यादा गौर करने लायक बात यह है कि भारत, चीन और पाकिस्तान तीनों ही न्यूक्लियर स्टेट्स हैं, लेकिन इन तीनों में से एक न्यूक्लियर स्टेट पाकिस्तान को लेकर बहुत गंभीर बात कही गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान लंबे समय से भारत विरोधी जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनको सपोर्ट करता रहा है। आगे यह भी कहा गया है कि अगर पाकिस्तान अब कोई ऐसी हरकत करता है तो नरेंद्र मोदी की सरकार मिलिट्री फोर्स के साथ रिस्पॉन्ड करने में बिल्कुल भी नहीं हिचकेगी। अभी दोनों देशों के बीच तनाव के जड़ में आतंकवाद सबसे बड़ा मुद्दा है। बाकी पाकिस्तान को लगता है कि उनकी तरफ से कश्मीर भी अभी भी एक मुद्दा है। जैसा कि आपने पहले ही सुना कि पाकिस्तान से भारत तब तक बातचीत को तैयार नहीं है जब तक पाकिस्तान आतंकवाद फैलाता रहेगा। हालांकि यूएस और पाकिस्तान के बीच आतंकवाद पर एक राउंड की बातचीत हुई है। इस बातचीत के दौरान काउंटर टेररिज्म कोऑपरेशन से लेकर साइबर सिक्योरिटी और वायलेंट एक्सट्रीमिज्म का सामना करने जैसे कई अहम मुद्दों पर चर्चा हुई। हालांकि आतंकवाद को लेकर पाकिस्तान के साथ अमेरिका लंबे समय से चर्चा करता रहा है, उनके साथ काम करता रहा है, लेकिन इसका कोई हल नहीं निकल पाया। मतलब ये वो देश है जहां ओसामा बिन लादेन को अमेरिका ने ही मार गिराया था। ट्रंप समेत कई अमेरिकी नेताओं ने सीधे तौर पर पाकिस्तान को आतंकवाद के लिए जिम्मेदार ठहरा है। और अभी तो आलम यह है कि जिस आतंकवाद को इन्होंने पाला पोसा, वो अब इनके लिए ही जहरीला साबित हो रहा है। कई टेररिस्ट अटैक हो रहे हैं इनके अपने सोइल पे। लेकिन इस स्टोरी का पर्पस पाकिस्तान बैशिंग नहीं है और हाल फिलहाल में न तो आतंकवाद समाप्त होता दिख रहा है और ना ही भारत पाकिस्तान रिश्तों के सामान्य होने की कोई संभावना नजर आ रही है। ऐसे में लौटते हैं इस रिपोर्ट पर जिसमें चीन को लेकर भी कई सारी बातें कही गई हैं। चीन के रिश्ते सिर्फ भारत के साथ नहीं बल्कि अमेरिका के साथ भी सबसे बुरे दौर में है। दोनों देशों के बीच लगभग कोल्ड वॉर जैसी स्थिति है। ऐसे में रिपोर्ट में चीन को लेकर कई गंभीर बातें कही गई हैं, जैसे बताया यह गया है कि रूस और चीन के बीच व्यापार तेजी से बढ़ता जा रहा है। ऐसे में भले ही चीन सीधे तौर पर हथियारों से रूस को मदद नहीं कर रहा रशिया यूक्रेन वॉर में, लेकिन इनडायरेक्टली मदद पहुंचा रहा है। सेमीकंडक्टर्स इस समय दुनिया के लिए एक बड़ा मुद्दा है और कहा यह जा रहा है यूएस की तरफ से कि चाइना इसके बिजनेस को भी कंट्रोल करना चाहता है। और अब तो US Intelligence Community खुलकर इस निष्कर्ष की तरफ भी बढ़ रही है कि कोरोना वायरस भी चीन के किसी लैब से लीक हुआ था, which means कि जो कोल्ड वॉर है यूएस चाइना की, ये अभी और इंटेंस होनी है। ऐसे में इस ताज़ा रिपोर्ट में भारत के लिहाज से चीन और पाकिस्तान बेहद अहम हो जाते हैं और सिर्फ भारत के लिए नहीं, ये दोनों देश दुनिया के कई देशों के लिए सिरदर्द बने हुए हैं। उम्मीद है कि इस रिपोर्ट से जुड़ी हमने आपको पर्याप्त जानकारी इस स्टोरी में दी होगी। ऐसी ही स्टोरीज के लिए देखते रहिएगा UNCUT. मेरा नाम है तरुण।